हलो फ्रेंड्स वल्कम टू आर चैनल मैं हूँ नेहा और आज मैं बनाने वाली हूँ मलाई तो प्याजा जिसे हम बस मलाई प्याज और घर के कुछ बेसिक मसाले यूज़ करके तयार करेंगे इसे बनाने में हमें 10 मिनिट से भी कम लगेगा तो अगर आपका भी बिना मेहनत क करें कुछ बढ़ियां खाने का मन है तो एक बार इसे जरूर ट्राय करें पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथी साथ माय चानल को सब्सक्राइब भी करें तो चलिए जल्दी से बनाना चालू करते हैं सबसे पहले हमें कड़ाई या फिर पैन में दो ब अब से बड़ा हैं एक तेजबत्टा और दो लाल मेच कि आब इसमें नगरे हैं एक चमच अधरक का पेस्ट और एक चमच लेसन का पेस्ट को कुछ सेकेंद्स के लिए तेल में अच्छे से भून लेंगे अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी इलाइची और दो हरी मिर्च जिसे मैंने लंबा-लंबा काट लिया है इलाइची यहाँ पे ऑप्शनल है आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं मसालों के भुन्ने के बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ दो प्यास जिसे मैंने मोटा मोटा काट लिया है प्यास को यहां पे बारीक नहीं करना है क्योंकि हम प्यास की ही सबजी बना रहे हैं इसलिए प्यास को मोटा मोटा ही काटना है अब हम इसको कवर करके पांच मिनिट में प्यास सिक्कर तयार हो गई है इसको यहां पर हमें पूरी तरह गलाना नहीं है इसको हलका क्रिस्पी रहने देंगे अब हम इसमें डाल रहे हैं एक तमाटर जिसे मैंने मिक्सी में चला के प्योरे बना लिया है तमाटर भी यहाँ पर completely optional है आप चाहें तो टमाटर को यहाँ पर बिल्कुल स्किप कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे हल्दी और नमक हल्दी मैंने ली है आधा चमच और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से सबसी को एक बार चला लेते हैं जिससे नमक और हल्दी अच्यसे मिल जाए और उसके बाद हम इसे कवर करके 2-3 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे इसको रखे होएं 2-3 मिनिट हो गया है तो एक बार खोल के और चला के देख लेते हैं सबसी को यहाँ पर तमाटर भी अच्छे से भून गए हैं और मसाला बिलकुल तयार है तो अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले यहाँ पर हमने लिया है आदा चमच लाल मिर्ट जिसे आप अपने टेस्ट के हिसाब से अज़स्ट कर सकते हैं और एक चमच धनिया पाउडर हमारी सबसी का में इंग्रीडियन्ट जो की है मलाई तो हमने यहाँ पर लिया है आदा कप मलाई आप चाहें तो यहाँ पर फ्रेश क्रीम भी यूज कर सकते हैं एक बात यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है मलाई डालते से ही हमें सबसी को कंटिनुसली हिलाते रहना है अग अब तक कि इसमें एक उबालना आ जाए दो मिनिट चलाने के बाद सबसी में उबाल आ गया है और इसकी जो क्रेवी है वो थोड़ी थिक और क्रीमी भी हो गई है तो अब हम इसमें डालेंगे एक चमच गरम मसाला और एक चमच कसूरी मेती जिसे हाथ में लेकर मैंने अच् अगर आपने सबसी में तमाटर यूज नहीं किया है तो यहां पर आप आधा चमच आमचूर पाउडर भी यूज कर सकते हैं तो तयार है हमारी मलाईदो प्याजा गैस की फ्लेम को हम अब आफ कर देंगे और इसे सर्फ करेंगे नान रोटी या फिर राइस के साथ में कम मसालों में इसे बना कर तैयार किया है तो एक बार इसे जरूर ट्राइ करें पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ हमाए चानल को सब्सक्राइब भी करें